यूके स्टडी वीजा दे गल करिये ता लगातार उन बड़ी पॉजिटिव गुड नियूज जो है यूके तो मिल रही है ने स्टूडेंट्स दा रुजान वी अदन बदना शुरू हो गया क्योंकि यूके गवर्मेंट वलों भी जो है स्टडी वीजा दे उपर फोकस किता जा रहे हैं आखिर एक बदला एक दम क्यों हो आए ने इस उपर भी आपा गल जरूर सांची करांगे ता कि स्टूडेंट जो है सारी चीजा नो जरूर समझ सकन के आखिर है चीजा चेंज होंदी हैं क्यों चेंज होंदी हैं अगर हून पॉजिटिव हो रहे हैं ता क्यों पॉजिटिव हो रहे हैं और स्टूडेंट नो जल्दी तो जल्दी सही टांगनल की में अप्लाई करना चाहिए है कमिंग इंटेक दो पर भी फोकस आपा जरूर करांगे विदाउट आइस विदाउट इंटर्विव एता सवालक से रहन देने ता ए सब प्रोफाइल जो प पर मिसिस वीना गोईल मैम सा डिनाल ने बहुत बहुत सबागत है मैम सा श्रीकाल श्रीकाल तो तड़ा तड़ा पॉजिटिव रिजल्ट्स आणगे वीजा लगदे नजर आणगे हर जो देखो एस टाइम जड़ा यूके दा वीजा बहुत अच्छा सक्सेसरेट ते चाली रहे है स्टूडेंट्स अरुजान अचानक बहुत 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 दिया कि जद स्ट स्टूडेंट्स पाउस नो ना लेके जा सकता है यह सारे प्लस पॉइंट्स है जेदे एकारण इकदम तो यूके दे इंक्वारी जादा हो गई है बच्चे यूके जानदे चाहवान होई है सेकेंड ही है कि हुन बच्चा जेड़ा है समझो जाना चांदा सी अस्ट्रेलिय या कैनेडा कुछ नेगेटिव किसे भी साथ हो या फैमिली इंकम तो या कोई जॉब अपर्चुनेटिस करके कि उन्हों यूके पॉजिटिव लगया इस करके कि जम हम लो बैचुलर इत्थे कर ली दासा यार पॉंड दी बैचुलर लैली पच्ची ती लक्ष बच्चे न जान दी है 100% वीजादी अपनी मन पसंद कंट्री जा अग्ये मूव करना चांदा है मतलब एवी ओदे विच आना कि यह इत्थे में रह गया एथे कुछ किस कुछ भी नहीं कर सकूंगा इत्थे और प्रैक्टिकल स्टॉडीज नहीं है मतलब जड़े बाहर जान दा एक एक चाहिए चैक आईडाय जान चाहिए ओदे बाद इनसाल देल बहुतार कुछ चेंज उप्वाट मेख्व हो ऑदे बाद आस्ट्रेलिया जाना चाहिए Ireland, New Zealand, wherever he wants यह एक बहुत अच्छा पोजिटीव यह है reason being plus two IELTS थे plus two दे बाद बच्चे दी साननो कोई IELTS नहीं चाहिए MOI medium of instruction English थे जा सकदा है PT काट है फिर भी accept हो जाएगा IELTS नहीं किती हुई CBSC तो 70% है या 65% है वी accept हो जाएगा और जा graduation दे बाद भी IELTS नहीं किती हुई वी बच्चा without IELTS जा सकता है इनने सारे पॉइंट में तो नुदस से है कि master by research और अपनी family नो ना लाक के जा सकता है और जा बच्चे ने IELTS PT नहीं किती plus two किती हो या CBSC, ICSC किसे तो भी 70% English तो या 65% जा एवी नहीं है कुछ यूनिवस्टी एद्दा दी है कि 70% है चाहिए स्टेट बोड तो पड़े हो फिर वियो लहला दी है तो एस टाइम UK जड़ी है welcoming country इस करके है कि जैत उसी अग्य मूव होना time समा खराब नहीं करना क्योंकि साल दो साल मैं कई वरी बच्चा एक मन पसंद country नहीं जी मैं Australia जाना केस बन नहीं रहा GT clear नहीं हो रही पर वो साल खराब करता साल फिर अग्या सोचन चे खराब करता तो तीन साल चे तो डिगरी कंप्लीट हो जानी है और मास्टर दा बच्चा एक साल चे अपनी पोस्ट ग्रेज़ेशन कंप्लीट करके प्यार अप्लाई करना चांदा तो ओधे पॉइंट वाद गे किसे होर कंट्री जाना इसे कंट्री जी दो साल दा पोस्टरी वर्क परमिट मिल गया और तो उन्हों मन पसंदी जोब मिल गई और तो उन्हों सेटमेंट मिल गई तो तुसी यू स्टे बैक दिया तो देरा लॉट अपर्चुनिटीज यूव तो आप्ट की करना चांदेव यूके इस गोइंग तो बी वेरी पोजिटीब बहुत अच्छा रिजल्ट आरे है स्टुडेंट्स नो और स्टुडेंट्स तो जड़ा काफी इंट्रेस्ट बनिया इसे कर जी माम सो कमिंग इंटेग बारे वी जरू स्टुड़न डाज़ सप्टेंबर इंटेक लिए उने प्लाई सुड़ेंट्स हैं हुन कर सकते हैं देखो कफी सरी यूनिवर्स्टीज कि सप्टेंबर भी जगा है अक्टूबर इंटेक हैं तो ओधे वस्ते सटड़कोल नहीं चाहिए दा इस करके भी जड़ा स्टूडेंट नो यह थोड़ा एक अट्रेक्टिव लग रहे हैं फीस भी ओ सिक्स मन्थ दी पे करके जा सकता है क्योंकि बाकी कंट्रियां चाहिए किसे ब्लॉक चाहिए किसे चाहिए जी इसी वी चाहिए वन एर दी फीस वी चाहिए एथे खली तुसी समझो फीस तो अड़ी जदा से यार पॉंड़ा या ग्यारा जा रहा है छे मिनने दी फीस तो और तुसी जा सकता है बिल्कुल बिल्कुल देखो सोई जड़ा पॉजिटीव इक रुजा अंचाल रहे है तुसी वी इसा फाइदा ज़रूर ले सकते हो सही टांग देनाल अप्लाई कार दे हो सही ओप्शिन जणाल अलगे बाद दे हो ता पॉजिटीव रिजल्ट्स आनू मिलन वाले ने होर क कोई सवाल होए तो अड़े मानमीश तो अड़ी प्रोफाइल नो लेके यहां पे तुसी अगर अक्टूबर इंटेक विच अप्लाई करना है उसनो लेके ता जरूर जड़ा नंबर डिस्प्लेइ इस पर कॉल करो पूरी इन्फोर्मेशन लो या फिर नैविगेट इस ओब झाल फिर नाल झाल